तो आज इस वीडियो में मैं साड़ी में फॉल लगाना बताऊंगी। तो मैंने इस तरह से एक प्लेन साड़ी लिए है जिसमें बॉर्डर नहीं है, प्लेन साड़ी है ये, और इसको हम फॉल लगाएंगे क्योंकि मशीन से सिलाई करते हैं तो इसकी फिनिशिंग अच्छी नहीं आती है, इसीलिए हाथ से लगाते हैं। तो हाथ से लगाने के लिए मैं कुछ नया तरीका यूज किए हूँ। यहाँ पे मैंने ऑलपिन लिए हैं और इसकी मदद से हम यहाँ पर आपको फॉल लगाना बताएंगे। यहाँ पे हम सुई धागा रख लिए हैं, धागे पहले से डाल रखे हैं और इस तरह से हम फॉल ले लेंगे। फॉल को हम क्या करेंगे, इस तरह से हम ओपन करेंगे। यहाँ पे हम फॉल को ओपन कर लिए और ओपन करने के बाद इसको सीधी सीधी साइड देख लेते हैं। जो उसे किनारा सिला रहता है वो अंदर की तरफ दबा रहता है साड़ी की तरफ। और इस तरह हम साड़ी को ओपन करेंगे और यहाँ पर हमारा जो किनारा है उसको देख लेंगे सीधी साइड। हम एक किनारे का साइड जो सिले हैं उसको देख लेंगे। तो यहाँ पे जो हम किनारा सिल के रखे हैं उसको देखते हुए यहाँ उल्टी सीधी साइड मिला लेंगे और मिलाकर एक दूसरे को इस तरह से बिछा लेंगे। बिछाने के बाद ये हमारी उल्टी साइड है साड़ी की और इस तरह से यहाँ पे हम एक बित्ता से नाप कर दूरी छोड़ देंगे। छोड़ने के बाद इतनी दूरी हम यहाँ पे फॉल लेंगे और फॉल की सीधी साइड देखते हुए यहाँ पे हम रखेंगे इसको। सिलाई से इसे अटैच करने पे फॉल क्या होता है ना, ये साड़ी जो हमारी बॉर्डर वाली रहती है वो अच्छे से सिल जाती है, लेकिन ये साड़ी में लगाने में दिक्कत आती है। इसीलिए मैं आसान और सटीक तरीका लाई हूँ आप लोगों के लिए ये फॉल लगाने के लिए। और यहाँ पर हमने इस तरह से मोड़ते हुए फॉल को इस तरह से रख दिए हैं और इतनी दूरी छोड़ दिए हैं। तो दूरी छोड़ते हुए हम इस तरह बराबर कर लेंगे और बराबर करने के बाद यहाँ पे हम सुई लेंगे और सुई की मदद से इसे अटैच करेंगे। सुई में धागे हम डबल किए हैं ताकि मजबूती आ जाए। और इस तरह से हम इसे गुल लेंगे जैसे हम सुई धागा गुलते हैं किनारा उसी तरह से। लेकिन यहाँ पे ध्यान रखना है हमारा जो साड़ी के एक साइड के किनारे का है वहाँ पे तुरपाई जितना लेना है और फॉल की तरफ हमें थोड़ा सा ज़्यादा लेना है एक्स्ट्रा टाइप के। इस तरह से जो हमारी सिलाई बाहर की तरफ दिखे ना, ऐसे लगे तुरपाई जैसे लग आ, मतलब हुआ है। और यहाँ पे हम इसी तरह से गुलाई कर लेंगे इस तरह नीचे के नीचे के साइड में पूरे फाल को। फॉल के साइड से हमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा लेना है और इधर के साइड से हमें साड़ी के साइड से हमें थोड़ा सा तुरपाई जितना रखना है कपड़ा कपड़े को। और इस तरह से हमें पूरी साड़ी में गुलाई कर देनी है। और यहाँ पे बीच बीच में हमें गांठ भी लगा देनी है ताकि हमारा जो धागा है कभी खुल जाता है तो खुलने से क्या होता है, पूरा नहीं निकलेगा, जहाँ तक हमारी गांठ रहेगी उतनी ही निकलेगी। इस तरह इस तरह से हम यहाँ पे गांठ लगा देंगे और सेफ्टी भी रहता है हमारे लिए। और यहाँ पे हम फिर इस तरह से हम गुलाई करेंगे।
इस तरह से गुलते जाएँगे हम, बराबर से पकड़ते हुए कपड़े को और फिनिशिंग देते जाएँगे बराबर से ताकि टाइट ना हो। यहाँ हमारा सेंटर पे आकर धागा ख़त्म हो गया। तो यहाँ पे क्या करेंगे, धागा ख़त्म हो गया तो धागा मेरा डबल था, इसके बीच में हम धागा डाल के इस तरह से हम धागे को रख लेंगे और गांठ भी नहीं पड़ेगी हमारे फॉल में। इस ट्रिक को आप ज़रूर अपनाइएगा। डबल धागे से तुरपाई करने से तुरपाई भी मजबूत हो जाती है और हमारा इस तरह से बीच में अगर धागा ख़त्म हो तो उसके बीच में हम जो बीच वाला जोड़ रहता है उसको हम छोड़े रखते हैं और खुला वाला गांठ लगा के सिलाई करते हैं। और इस तरह से हम सुई को इस तरह से इधर कर लेंगे जितनी हमको चाहिए और इतने में ही हमारे आधे फॉल की सिलाई हो जाएगी। आधे हो गई थी और आधे बाकी थी तो सिलाई इसी तरह से हो जाए। आप इस तरह से भी गुल सकती हैं अपने अंदाज से जल्दी जल्दी और आप अच्छे से लगा सकती हैं फॉल को। तो यहाँ पे हम किनारे पे आ गए एकदम और किनारे पे इस तरह से हम तुरपाई करते हुए आएंगे नीचे की तरफ में जैसे सिलाई होती है। और इस तरह आपके पास मशीन नहीं हो तो अच्छे से भी फॉल लगा सकती हैं। वैसे फॉल तो सभी लगा लेते हैं, लेकिन फॉल में कुछ आसान और इजी ट्रिक्स लाए हैं जो आपको बहुत पसंद आएंगी। और इस तरह से हम इसे अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे। फोल्ड करने के बाद यहाँ पे हम तुरपाई का गांठ लगा देंगे यहाँ सिलाई करके, जिससे मजबूती आ जाए। और यहाँ पे हम इसको इस तरह से गांठ लगा के छोड़ देंगे एज it is. अब यहाँ पे छोड़ने के बाद इस तरह से हम देख लेते हैं कि पूरी हमारी जो सिलाई है कहीं पे झोल तो नहीं है, बराबर करते हुए हम देख लेंगे। तो इस तरह से बराबर मेरा सही था। और यहाँ पे क्या करेंगे हम, इस तरह सुई को अटैच कर देंगे। अटैच करने के बाद बराबर करते हुए अब हम लेंगे आलपिन की मदद, जिससे क्या होता है हमें थाली की ज़रूरत नहीं पड़ती है और एक्स्ट्रा मेहनत करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। और इस तरह इसे सेट कर देंगे और पूरे हम हमारे जो साड़ी का फॉल है पूरे साड़ी में हम इस तरह से ऑलपिन को सेट कर देंगे। थोड़ी थोड़ी दूरी पे हम गैपिंग देकर इस तरह से सेट करते जाएंगे बराबर से। और इस साइड से बराबर कपड़े करते हुए हम पकड़ के यहाँ पे ऑलपिन लगा देंगे। यहाँ पे हम साड़ी में फॉल तो सभी लगा लेते हैं, बट कुछ नया टिप्स और ट्रिक जो होता है जो हमारे साड़ी को आसान बनाता है, फॉल लगाने में आसानी होती है। इस तरह से हम यहाँ पे सेट कर लेंगे और इसी तरह से हम पूरे जो हमारा साड़ी का फॉल है उसमें हम सेट कर लेंगे। थोड़ी थोड़ी दूरी पे गैपिंग करते हुए बराबर से कपड़ा पकड़ लेंगे ताकि जो कपड़ा हमारा है झोल ना मारे और इस तरह से यहाँ पे हम सेट कर लेंगे।
यहाँ नीचे का कपड़ा हम बराबर में देख लेंगे कि कहाँ एक्स्ट्रा ना हो, इस तरह से, और यहाँ पे हम सेट करते जाएंगे। तो अभी तक आप वीडियो को subscribe नहीं किए हैं तो वीडियो को like और subscribe कर दीजिए, ऑल का ऑप्शन सेलेक्ट कर दीजिए, इससे आने वाली वीडियो का हर नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलता रहे। और प्लीज़ वीडियो को subscribe ज़रूर करिएगा ताकि हम मोटिवेट हो सकें और न्यू न्यू आइडिया लाने के लिए, और इस तरह से हम हमें और भी वीडियो बनाने का। इस तरह से पूरे फॉल को हम साड़ी में इस तरह से अटैच कर देंगे, जिससे क्या होता है पूरा सिक्योर हो जाता है हमारा। और यहाँ हम आसानी से बिना थाली की मदद से हम इसे तुरपाई कर सकते हैं और हम जल्दी से भी आपका टाइम भी बच जाएगा और सरल और आसान भी हो जाता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप कुछ हमारा सारे साड़ी में हम इस तरह से सेट कर दिए हैं। और यहाँ पे फिनिशिंग के साथ ऊपर भी अच्छे से सेट हो गया है, कहीं भी झोल नहीं आ रहा है हमारी साड़ी की में। और इस तरह से आप बराबर कपड़े पे करके आप रख सकती हैं। और यहाँ पे हम इस तरह से तुरपाई के जैसे तुरपाई करते चले जाएंगे और पिन निकालते जाएंगे। और यहाँ पे हम ध्यान रखेंगे जो हम इस तरह तुरपाई करते जाएंगे और यहाँ पे कोने पे आएंगे तो यहाँ पे हम गांठ लगाएंगे, इस तरह से गांठ लगा देंगे। और इधर की फिनिशिंग देख लीजिए कितनी अच्छी है। गांठ लगा के ऑलपीन को निकाल देंगे और इस तरह से हम पूरी तुरपाई करते जाएंगे। इससे जो क्या होता है, जो हमारी फॉल होती है अगर कहीं बीच से धागा टूट भी जाता है तो यहाँ पे थोड़ी देर ही निकलता है, क्योंकि बीच बीच में हम गांठ लगाए हैं, इससे वजह से जो क्या है हमारा फॉल है टिका रहता है और इसकी फिनिशिंग भी अच्छी आती है। यहाँ पे हम डबल धागे का इस्तेमाल कर रहे हैं, डबल धागे से तुरपाई थोड़ी मजबूती से रहती है और इस तरह से हम कर सकते हैं। इन साड़ियों में मशीन से फॉल लगाने पे दिक्कत आती है क्योंकि ये लाइट वेट साड़ी रहती है ये और ट्रांसपेरेंट है, तो इसमें सिलाई करने से जो क्या होती हैं धागे निकल जाते हैं, उससे ख़राब लगती हैं ये साड़ियाँ, ख़राब हो जाती हैं सिलाई चलने पर। तो इसलिए यहाँ पे हम सिलाई का उपयोग हाथ से कर रहे हैं। फॉल लगाने में टाइम ज़्यादा लगता है, दिक्कत ज़्यादा होती है। इस तरह से आप इस ट्रिक और उस ट्रिक को आजमा कर देखिए, बहुत अच्छे से और जल्दी से हो जाता है ये। और यहाँ पे हम इस तरह से तुरपाई कर लेंगे।
तो यहाँ पर हमारी तुरपाई कंप्लीट होने वाली है। किनारे पे आ गए, किनारे पे भी इसी तरह से हम तुरपाई करते जाएंगे। तो यहाँ पे हम ऑलपीन निकाल दिए और यहाँ पे हम एक गांठ लगा देंगे, डबल गांठ लगा देंगे ताकि हमारा धागा ना निकले। यहाँ पे हम कैंची की मदद से इसे कट कर देंगे। और तो कुछ फाइनल लुक हमारा इस तरह से आया। देखिए कहीं पे भी झोल नहीं हो रहा है मेरा साड़ी में। और इस तरह से आप अंदर की फिनिशिंग देख सकती हैं टोटल। और यहाँ पे हम एक बार प्रेस लगाएंगे और बाहर से भी आप इसकी फिनिशिंग देख सकते हैं कितनी अच्छी से आई है। तो आप इस सरल और सटीक तरीक़ों को आजमाइए और अपनी साड़ी को आप जल्दी से जल्दी बनाने की, लगाने की कोशिश करिए। यहाँ पे आप साड़ी की फॉल की फिनिशिंग देख लीजिए कितनी अच्छी है। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए धन्यवाद। वीडियो को लाइक subscribe ज़रूर कर दीजिएगा। Thanks for watching video. मिलते हैं कुछ नए डिज़ाइन के साथ।